बड़ी खबर चनवाड़ा चिला की चौरे के ग्राम तुनवाड़ा में अंदा दुन बारिश और उल्टी सिती तेज हवाओं ने कहर मजाया ग्रामिनों ने बता है कि तेज हवाओं की कारण कच्छे मकानों की चत्ते उड़ गई है और बिचले के खंबे किर गए है बड़े चोटे पेड़ पौते आड़े होके वही धुआतार बारिश ने भी अपना जंग दिखाया तुनवाड़ा की आंगनवाड़ी देजी घर में लगाई चाती है जिसकी चत हवा में उड़ गई है कई वर्षों से आगन वाड़ी मैडम अपने घर में आगन वाड़ी लगा ली है लेकिन आप उसकी चत उड़ गई है तुनवाड़ा में आगन वाड़ी भवन कई वर्षों से नहीं है मैंने लिखे सुचना दे चुकी हूँ लेकिन अपी तक भवन नहीं बना है और नहीं जवाबतार अधिकारी ध्यान दे रहे हैं। इदर किसानों ने पी दुखणा सुना हैं। उनका कहना है कि लगातार बारिश से पहले ही हमारी फसल चौपड हो गी है। अब थोड़ी बहुत बची मक्का की फसल उसे भी बारिश का मौसम बरबार करा है। किसानों का कहना है कि आप करे तो क्या करे और जिये तो कैसे जिये। लगातार बारिश ने मन को जग जोट दिया है। बहुत तेज बारिश थी और शीट तो कम से कम 200-300 मीटर दूर जाके तूटी तूटी है। बहुत दिक्कत का सामना करना पड़ा है। राद भर तो ऐसी तकलिव में धेले क्या बता है। नीजी घर में आने का अंगारवड़ी लग रही है। यह नीजी घर में आठ बर्स हो गया और सासन की तरफ से ना कुछ मतलब इसकी किराय भवन मिलता है। कि मतलब दिवाग में भी चानकारी के बाद में वहाँ से कुई कारवाहई नहीं हो रही है। इशकुल में भी न कोई भवन ही ना कुछ है और गाउं में मिलता रहा है। तो मजगूरान में मुझे घर पर तमय एक वजे के आसपास अब भारी वारिस और तूफान से यहां महिलावाल विकास के बच्चे लोग यहां पर आगनवाडी लगे हुई थी और यहां पर जो तूफान में जो छती ग्रस्त हुआ है जिससे बच्चे लोग बाल बाल बचे और बहुत कड़ी मसक्कत के बाद में बहुत देर तक यह तूफान चलता रहा उसमें से बहुत सारी छती हुई यह माकान बगेरा जिसके सीड बगेरा यह इधर उधर उड़के इधर इधर चिथले उथले टाइट के पड़े हुए हैं और पीछे भी कि सभी तरफ से काफी लंबे कम से कम साथ फिट की दूरी तक यह सीड उड़के गई है इसमें बहुत सारी परिशानियों का हम लोगों को सामना करना पड़ा इन्वेशन दियूस के लिए चोरे से राजेश उईके की रिपूर्ट झाल